दोस्तों नमस्कार, आपकी सफलता ही मेरा मिशन है। GYANKOSH Education पर आपका अभिनंदन है। मित्रों, इस समय बच्चन सिंह के कथन पर मैं लगातार वीडियो अपलोड कर रहा हूं। इसके पहले दो वीडियो बच्चन सिंह के कथन पर आधारित आप देख चुके होंगे। यदि नहीं देखे हों तो प्लेलिस्ट में वो वीडियो है, आप उसको ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि ये बच्चन सिंह का पूरा बुक आप पढ़ेंगे तो ये पूरा का पूरा कथन आपको मतलब सेट हो पाएगा। और यह पूरा परिश्रम करके एक ही साथ आपको मात्र छोटे-छोटे दो तीन वीडियो में ही सारा कथन मैं कलेक्ट करने का प्रयत्न किया हूँ। और अगर कोई कथन पूछा जाएगा तो मुझे लग रहा है कि इससे बाहर नहीं जाना चाहिए। फिलहाल तो बुक पढ़ना तो सबसे इम्पोर्टेंट है और ज़रूरी है ही, लेकिन एक तरह से जो कोई बड़ा बागीचा होता है उसमें से सुंदर सुंदर फूलों का गुच्छा बना करके गुलदस्ता बना दिया जाता है तो काफ़ी आकर्षक और सुंदर हो जाता है। उसी तरह से सब वीडियोज होते हैं। तो ठीक है, चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक, एक निवेदन है कि एक बार प्लेलिस्ट में ज़रूर जाएंगे। प्लेलिस्ट में कई प्लेलिस्ट आपको वहाँ मिलेगा। जूनियर एडेड का एक प्लेलिस्ट मिलेगा, उसमें बहुत सारा वीडियोज आपको मिलेगा। GIC Lecturer Grade का एक प्लेलिस्ट, उसमें आपको बहुत सारा वीडियोज मिलेगा। LT Grade TGT/PGT का एक अलग प्लेलिस्ट आपको मिलेगा। फिर Practice set का प्लेलिस्ट है। तो इस तरह से करीब पौने दो सौ से दो सौ वीडियो आपको वहाँ मिलेंगे, तो उन वीडियोज़ का आप ज़रूर देख लीजिएगा। और शुरू करने से पहले एक निवेदन है, बस वही जो आप जानते हैं, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ से लगातार वीडियो अपलोड हो रहे हैं। तो चलिए बच्चन सिंह के कुछ और कथन के बारे में हम लोग आगे देखते हैं। बच्चन सिंह का कथन है, केशवदास के बारे में कहे हैं कि केशव अपने युग में जब हिंदी काव्यशास्त्र लगभग शून्य था, तो एक हिंदी को एक समय नहीं बल्कि समग्र है, ये इसको आप ऐसे पढ़िए, समग्र। वो थोड़ा सा पीडीएफ बनाते समय त्रुटि हो गया है, इसको पढ़ेंगे समग्र, ठीक है ना। हाँ, तो समग्र काव्यशास्त्र दिया, ठीक है। अच्छा, अगला देखिए, वे संस्कृत के पंडित थे, क्लासिक पंडित, ये कथन बच्चन सिंह का है, ठीक है।
अगला कथन देखिए, कबीर, जायसी, सूर और तुलसी हिंदी के महान कवि हैं। विचारधारा में सभी अलग अलग हैं पर भक्ति के स्तर पर एक हैं। मतलब सबकी विचारधारा अलग अलग है लेकिन भक्ति के स्तर पर वे सब एक हैं, ये उनका कथन है। इसमें हम लोग रीतिकाल और भक्तिकाल के बारे में ज़्यादा कथन पढ़ेंगे और इसको आप चाहें तो नोट्स भी बना लीजिएगा या फिर कहिएगा तो हम टेलीग्राम चैनल पर डाल भी देंगे, आप वहाँ से अपना डाउनलोड करके प्रिंट भी ले सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। टेलीग्राम चैनल को आप अवश्य ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि वहाँ इस समय तो कुछ समय से थोड़ा सा मैं व्यस्तता की वजह से नहीं डाल पा रहा हूँ क्वेश्चन, नहीं तो वहाँ मैं क्विज के मोड में क्वेश्चन भी डालता रहता हूँ और भी बहुत सारे चीज़ आपको वहाँ से मिलते रहेंगे। तो यहाँ से जो भी मैं पीडीएफ बनाता हूँ वह भी अपलोड कर देता हूँ, तो उसको आप वहाँ से ये सब प्राप्त कर सकते हैं। आगे देखिए, भक्ति काल के भक्त कवियों की सीकरी से कोई काम न था, पर रीतिकालीन कवियों का सीकरी के बिना सरे न एको काम। अर्थात ये इनका कहना यह है कि भक्त काल के कवि जो है ये राजाओं की चाटुकारिता नहीं किया करते थे, बल्कि रीतिकाल के कवि जो है राजाओं की चाटुकारिता किया करते थे। इसका आशय यही होगा। आगे देखिए, अगला इनका कथन है, कवि लोग कविता के सौदागर थे। आ, आगे कहते हैं, सौदागरी पूंजीवाद के युग का प्रादुर्भाव हो चुका था। देव ने सुकवि को कविता का सौदागर कहा है। इस सौदागर कवि ने भोगीलाल जैसे रई रईस के लाखन खर्च रच आखर खरीदे हैं। पद्माकर डंके के चोट पर कहते हैं, आखर लंगाए लेत लाखन की सामा हो। पता ये सब जो कथन है और ये इसको मतलब बहुत अच्छा कथन है कि कवि लोग कविता के सौदागर थे। अगर ये कथन कहीं पूछता है परीक्षा में तब सीधे बच्चन सिंह को लगाएंगे। आगे देखिए, यदि शुक्ल जी को ठीक ठिकाने से पढ़ लिया गया होता तो हवा में मुक्का मारने की जरूरत न पड़ती। शुक्ल जी शब्दों का प्रयोग बहुत सोच समझ करके करते हैं। यह कथन भी बच्चन सिंह का है। आगे देखिए, शुक्ल जी के विरोध में मत व्यक्त करते समय उन्हें कई बार पढ़ना चाहिए। मतलब इनका कथन है कि शुक्ल जी को बिना पढ़े उन पर कोई कमेंट नहीं करना चाहिए। आगे देखिए, अगला कथन है, इनकी प्रखर प्रतिभा ने मानो पद्माकर की प्रतिभा के साथ साथ रीतिबद्ध काव्य कल नहीं कला है, काव्य कला को, यहाँ कला आप यहाँ मानेंगे, ठीक है ना, काव्य कला को पूर्णता पर पहुंचाकर छोड़ दिया। ठीक है, अगला कथन है मतिराम के बारे में कहे हैं, मतिराम की वीरता वर्णन वीरता वर्णन का दस्तूर निभाता है, न शब्दों में जान है और न अर्थ में सच्चाई, वह शुद्ध प्रशस्ति वाचन है। मैंने कहने मतलब है कि मतिराम की जो वीरता है वह वीरता वर्णन का केवल एक औपचारिकता पूरा करता है। कहने का तात्पर्य उस उनके शब्दों में न कोई जान है, न उसके अर्थ में कोई सच्चाई है, और प्रशस्ति वाचन मतलब राजाओं की केवल प्रशंसा मात्र के लिए है। यानी भूषण की कविता जो है कि दूसरा चीज़ है और मतिराम की कविता दूसरा चीज़ है, इसका मतलब ये हुआ। आगे देखिए, जब हिंदी काव्य नायिका भेद और नखशिख वर्णन में लगा हुआ था, <clears throat> भूषण ने इतिहास की उस प्राणवान धारा को पहचाना जो औरंगजेबी अत्याचार के विरुद्ध बह रही थी। यह कथन जो है <clears throat> भूषण के प्रति है बच्चन सिंह का। आगे देखिए, भूषण ने यदि इसे शिवाजी के सामने बावन बार पढ़ा हो तो कोई आश्चर्य नहीं। युद्ध वर्णन की अपेक्षा वे युद्ध की तैयारी का वर्णन अधिक करते हैं। वास्तव में सही है कि अगर भूषण की कविता का आप पढ़ें तो युद्ध वर्णन नहीं बल्कि युद्ध जैसे शिवाजी किस तरह से सेना को लेकर के जा रहे हैं और रास्ते में क्या क्या घटनाएं घटित हो रही हो तो उसका इतना अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णन किए हैं जिसका कोई सीमा नहीं। तो इसीलिए यह कह रहे हैं कि युद्ध वर्णन की अपेक्षा युद्ध की तैयारी का वर्णन अधिक करते हैं। आगे देखिए, अतिशयोक्त मूलक वर्णन चाहे वह वीरता हो या वीरता का हो या श्रृंगार का, कवियों का युग धर्म था। माने अतिशयोक्ति का वर्णन करना रीतिकाल के कवियों का एक तरह से युग धर्म था। हर कवि मतलब काफ़ी किसी चीज़ को बढ़ा चढ़ा करके कहते थे, चाहे वीरता की बात हो चाहे श्रृंगार की बात हो। अगला कथन है, उनकी कविताओं में स्वच्छंदता की जो प्रवृत्ति मिलती है उन्हें घनानंद के निकट खड़ा कर देती है। यह किसके बारे में कहें? देव के बारे में कहें। देव के प्रति यह बात बताए हैं कि उनकी कविताओं में स्वच्छंदता की जो प्रवृत्ति मिलती है वह उन्हें घनानंद के निकट लाकर खड़ा कर देती है। आगे देखिए, अगला कथन है, स्मरण रखना चाहिए कि अपने ही ग्रंथों के इस या उस अंश को काट कर दूसरा ग्रंथ बना देने की कला आधुनिक लेखकों को ही नहीं मालूम है, देव भी इस फन में उस्ताद थे। मतलब अपने कई ग्रंथों को काट छांट कर छोटा छोटा अंश लेकर के एक नई ग्रंथ का निर्माण कर देना आधुनिक काल के लेखकों का एक फन बन चुका है। तो कह रहे हैं कि यह केवल इन्हें नहीं मालूम था बल्कि देव भी इसमें उस्ताद थे। आगे देखिए, देव का महत्व आचार्य होने में नहीं बल्कि श्रेष्ठ कवि होने में है। यह भी कथन बच्चन सिंह का ही है। आगे देखिए, भक्त और संतों का प्रेम ईश्वर के प्रति था। भक्तों और संतों का प्रेम, भक्ति काल की बात बता रहे हैं कि भक्तों और संतों का प्रेम जो है ईश्वर के प्रति था, तो रीतिकालीन कवियों का प्रेम मनुष्य का मनुष्य के प्रति, यानी स्त्री का पुरुष के प्रति और पुरुष का स्त्री के प्रति। ये कवि प्रेम को ईश्वरीय धरातल से उतार कर मानवीय धरातल पर ले आए। यह कथन बच्चन सिंह का है, रीतिकालीन कवियों के बारे में बताए हैं। आगे देखिए, कलेक्शन कैसा लग रहा है मित्रों कमेंट करके ज़रूर बताएंगे, और अच्छा लग रहा हो तो एक निवेदन बस वही है पुराना वाला जो आप जानते हैं, लाइक शेयर और सब्सक्राइब। चलिए आगे बढ़िए। शास्त्र में केशव की शास्त्र में केशव की क्लासिकल है तो काव्य में बहुत कुछ घनानंद की तरह स्वच्छंद। यह देव के प्रति यह कथन इनका है कि देव के प्रति यह कहते हैं कि शास्त्र में केशव की क्लासिकल है, माने देव के शास्त्र में केशव की तरह क्लासिकल है और काव्य में बहुत कुछ घनानंद की तरह स्वच्छंद है। आगे देखिए, बिहारी को बिहारी का प्रेम क्रीड़ात्मक है तो देव का आवेगात्मक, <clears throat> माने बिहारी का जो प्रेम है ये ये क्रीड़ात्मक है, ठीक है ना। आगे देखिए, फाग उनका सबसे प्रिय त्यौहार थे, किसके प्रति है? देव पद्माकर के प्रति यह कथन कहा गया है। माने पद्माकर के बारे में कहे हैं कि फाग उनका सबसे प्रिय त्यौहार था। आगे देखिए, शिशिर का पाला के विरोध में मसाला जुटाने में पद्माकर किसी से कम नहीं, किसी से उन्नीस नहीं बल्कि बीस होंगे। मैंने शिशिर का पाला के विरोध में मसाला जुटाने में, मतलब गर्म कविताएं लिखने की बात यह बता रहे हैं कि किसी से उन्नीस नहीं बल्कि। पद्माकर की भाषा में बुंदेलखंडी रंग और मैदानी नदी का प्रवाह है। यह भी कथन बहुत अच्छा है और इसे आप तैयार करेंगे, पद्माकर के बारे में बताया गया है। अगला कथन, सामंती जीवन की जितनी विशेषताएं और वैविध्य बिहारी के काव्य में मिलते हैं उतने किसी अन्य कवि की रचनाओं में नहीं मिलते हैं। यह भी कथन बच्चन सिंह का है। बिहारी के बारे में अगला कथन है कि बिहारी ऐसे अकेले कवि हैं जिन्होंने ग्रामीण संस्कृत के विरुद्ध घृणा की अभिव्यक्ति की है। यह कथन जो है कि बच्चन सिंह का है बिहारी के लिए। बिहारी का के बारे में और भी कहे हैं कि बिहारी के लिए प्रेम चौगान का खेल है। घनानंद के बारे में बच्चन जी कहे हैं कि घनानंद प्रेम की यातना के कवि हैं। ऐसे छोटे छोटे कथन अक्सर परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं, इसलिए इन प्रश्नों पर जरूर ध्यान देंगे, इन कथनों पर जरूर ध्यान देंगे, ठीक है। आगे देखिए, न तथाकथित मर्यादा के बाद में मैं बाद में उनका जीवन प्रवाह बंधने वाला था और न रीति के बाद में उनकी कविता। जो कुछ उनके जीवन में है वही रचनात्मक स्तर पर कविता में है। यह कथन घनानंद के प्रति बच्चन सिंह ने कहा है। माने घनानंद के बारे में कहा है कि वह किसी तथाकथित मर्यादा के बाद में, में उनका जीवन नहीं बंधने वाला था और न रीत के बाद में ही वो बंधने वाले थे, कि उनके जीवन में जो कुछ था वह रचनात्मक स्तर पर कविता में है। आगे देखिए, लिखते हैं, वे कलम नहीं माजते, तलवार भी भांजते हैं। वे उमंगी और महामौजियों के महाराजा थे, यह तो कवित्व से ही सिद्ध है। आगे देखिए, बहुत अच्छा कथन है, अंतिम कथन। कबीर झपट्टा मारकर चोट करते हैं तो मीर खिजा खिजा कर रुला रुला कर मारते हैं। यह कथन भी जो है कि बच्चन सिंह का ही है। तो इस तरह से बच्चन सिंह का इतना कथन आज, इसके बाद फिर अगर मेरे पास उपलब्ध होगा तो और भी मैं कथन लेकर के आऊँगा और धीरे धीरे इसी तरह से शानदार शानदार वीडियोज़ कथनों पर मैं लाता रहूँगा। अब एक कलेक्शन मैं बनाऊँगा हजारी प्रसाद का, एक कलेक्शन बनाऊंगा रामचंद्र शुक्ल का, एक कलेक्शन बनाऊंगा डॉक्टर रामस्वरूप चतुर्वेदी का। फिर ऐसे ऐसे मैं जैसे जैसे मैं, मैं मटेरियल इकट्ठा करता रहूँगा वैसे वैसे आपको वीडियो में देता रहूँगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिए। फिर हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। आपका प्यार दुलार इसी तरह बना रहे इस चैनल के साथ।